नमस्कार दोस्तों, ये 36 साल की महिला का पाम है और इस पाम को देखें तो ये अंगूठा, ये जब से मैंने देखा है, इस तरह का अंगूठा व्यक्ति को बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल बनाता है। ये चाहे प्राइवेट कंपनी में जॉब करते हो या खुद का कार्य करते हो या गवर्नमेंट ऑफिसर हो, ये अंगूठा 100% व्यक्ति को सफलता दिलाता है, दिलाता है और दिलाता है और कंप्लीट अथॉरिटी पोजीशन पर व्यक्ति पहुंचता है जब इस तरह की आपके हाथ में ये अंगूठा हो। मैंने इनको पूछने भी कोशिश की कि क्या आप गवर्नमेंट ऑफिसर हो, तो इन्होंने कोई जवाब नहीं दिया। पर ये अंगूठा बहुत बड़ा खेल इनके जीवन में करेगा, बहुत बड़ा। ये लोग बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग पर्सनालिटी होते हैं, किसी से जल्दा झुकते नहीं। हाँ, पर ये अंगूठे मांसल भी कम है, यानी उतना मांसल नहीं है, फिर भी इस तरह के अंगूठे वाला व्यक्ति सफलता पाता है, पाता है और पाता है। तो ये बेस्ट पार्ट है। फर्स्ट फैलेंज भी कितना नुकीला है और सेकंड फैलेंज काफ़ी बड़ा है। तो ऐसे लोग जवानी में और टीनेज में लॉजिक के साथ बात करने में बहुत ज़्यादा रुचि रखते हैं। वो रुचि धीरे धीरे कम जरूर होती है, पर एकदम निकलती नहीं। पर जवानी में और टीनेज में तो अच्छी खासी आर्ग्यूमेंट करते हैं लॉजिक के साथ। ये पाम यहाँ पर भी एक सीधी रेखा बन रही है, तो ये भी समझदारी दिखा रही है। जो जीवन में अपॉर्चुनिटी आती है उसे ग्रैब करके आगे बढ़ते हैं। और ये पाम रेक्टेंगल शेप है, तो व्यक्ति बैठे-बैठे या बोलकर कार्य करता है अपने जीवन में। उंगलियां बड़ी है तो एनालिटिक पर्सनालिटी व्यक्ति की होती है। फर्स्ट उंगली बैंड हो रही है तो व्यक्ति में धार्मिक भावना भी होती है। और ये दोनों उंगलियों में बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है, पर फिर भी सूर्य की उंगली थोड़ी सी बड़ी है तो व्यक्ति को हिम्मती स्वभाव भी देती है। छोटी उंगली लगभग फर्स्ट फैलेंज तक पहुंच रही है, लगभग। ये इस तरह का ये उंगली और ये अंगूठा इस तरह का हो तो व्यक्ति 100% सफलता पाता ही है और अच्छे स्तर पर पहुंचता है। और ये उंगली जब बड़ी होती है तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति एक्सपर्ट होता है। एक यहाँ पर मैं थोड़ा सा पजल हूँ। अब इस फोटोग्राफ को देखूँ तो हृदय रेखा यहाँ से निकलते हुए दिख रही है और ये रेखा गुरु पर्वत की ओर जा रही है। पर जब क्लोजअप को इनके देखता हूँ, अगर ये फोटोग्राफ को देखो तो ये कंप्लीट अलग दिख रही है और हृदय रेखा ऐसे चल रही है। पर इनके क्लोजअप पर चलते हैं, क्लोजअप पर चले तो यहाँ पर ऐसा भास होता है जैसे ये अलग से यहाँ से हृदय रेखा निकली और ये आगे बढ़ी। मैं दोनों के प्लस माइनस बता दूंगा। अब बुध पर्वत पर चले तो बुध पर्वत पर एक बहुत बड़ी खड़ी रेखा है। अगर ये व्यक्ति की खड़ी रेखा होती है तो व्यक्ति सफलता पाता ही है। सेकेंड चीज, ये जब क्रॉस करती है तो इनके सिक्स सेंस थोड़े से पावरफुल होते हैं, इमेजिनेशन पावर ज़्यादा होता है। जैसे अगर कोई साइकिक है, यानी पामिस्ट्री वाला है या एस्ट्रोलॉजी वाला है, वो अगर पैसा कमाना चाहे तो उसके हाथ में कहीं ना कहीं बुध रेखा को कट करने वाली रेखा चाहिए, तो ही व्यक्ति इमेजिनेशन कर पाता है कि अगले का भविष्य कैसा होगा। तो ये सारे गुण ये रेखा देती है। यहाँ पर एक और रेखा है और उसको भी कट करने वाली रेखा है। तो ये टाइप का पावर इनके पास भरपूर होगा। और यहाँ पर थोड़ा सा दबा और ये पार्ट उभार है, तो व्यक्ति जब थोड़ा सा दबा होता है पार्ट तो मन की बातें करने में कहीं ना कहीं खचखच खिचखचाहट रखता है, यानी कहीं ना कहीं थोड़ा सा अंदर से गिरा रहता है। और ये पार्ट जब उभार रहता है तो व्यक्ति को नाम के प्रति ज़्यादा चेष्टा रहती है, यानी छोटा भी काम करे तो नाम होना चाहिए, वैसी इनकी अभिलाषा होती है। इनकी सन लाइन एक्चुअल में चल रही है यहाँ से, पर ऐसी स्ट्रॉन्ग नहीं है जैसी होनी चाहिए। ये इस तरह से चल रही है और यहाँ से एक स्ट्रॉन्ग रेखा डेवलप हो रही है, वो हो रही है सत्तावन के आसपास से, और ये स्ट्रॉन्ग होते होते साठ तक में स्ट्रॉन्ग होकर आगे बढ़ रही है। तो कंफर्टेबल जीवन तो रहेगा, कंफर्टेबल इनकम तो रहेगी, पर जो पावर मिलना चाहिए सन रेखा का, ये कंफर्टेबल इनकम दे रही है, यश भी देती होगी, पर वो जो ताकत होनी चाहिए वैसी ताकत इनमें नहीं होती इस तरह की पतली सन लाइन में, पर कंफर्टेबल इनकम जरूर देती है। और यहाँ से सत्तावन अट्ठावन के आसपास से इनके जीवन में एकदम कंफर्टेबल इनकम जीवन में आएगी। यहाँ पर देखें तो विद्या रेखा बनी हुई है, बेसिक नॉलेज अच्छा अच्छा खासा होता है व्यक्ति में, और लोग इनको पूछ पूछ कर काम करते हैं। और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी वैसे ज़्यादा लोग पूछ पूछ कर काम करेंगे। शनि पर्वत थोड़ा सा यहाँ पर उभार है, तो ऐसे लोगों को सुबह उठने में कहीं ना कहीं आलस्य आता है, पर एक बार व्यक्ति बेड से उतर जाए उसके बाद एक्टिव रहता है, क्योंकि उसके बाद शनि पर्वत एकदम फ्लैट है और कंटिन्यू चल रही रेखा, तो बुढ़ापे तक कंटिन्यू इनकम कई माध्यमों से इनके जीवन में आती रहेगी, तो बुढ़ापा काफ़ी उत्तम रहेगा। दूसरी चीज़ देखें तो ये रेखा अगर इस तरफ जाती है तो चार तरह के लाभ दिखाती है, पॉलिटिकल लाभ या सरकारी लाभ, या व्यक्ति को ससुराल पैसे वाला मिलता है, या शादी के बाद ससुराल पैसे वाला होता है, या व्यक्ति को उच्च पद प्राप्त होता है।
या मैनेजमेंट में जाता है या व्यक्ति बड़े स्तर पर पहुंचता है। तो कई लोगों को चारों लाभ मिलते, किसी को तीन, किसी को दो, किसी को एक। और ये रेखा अगर जॉइंट चल रही होगी या हार्ट लाइन होगी तो ऐसे लोग भावुक होते, भावनाओं में निर्णय लेने वाले होते। उस पर हृदय रेखा पर आएंगे तब उसके बारे में डिस्कस करेंगे। उस फोटोग्राफ में ये अलग से दिख रही थी, इस फोटोग्राफ में ऐसा लग रहा है जैसे ये रेखा चलकर आगे जॉइंट होकर चल रही है, नॉन स्टॉप चल रही है। गुरु पर्वत थोड़ा सा यहाँ पर अगर हल्का सा भी उभार हो तो व्यक्ति के जीवन में पारिवारिक और सांसारिक समस्याएं रहती है। इसका मैं उपाय दे दूंगा। और एक स्क्वायर बनते हुए इनके हाथ में दिख रहा है। ऐसे लोग बत्तीस साल के पहले कोई ना कोई प्रॉपर्टी खरीदते, छत्तीस साल में अथॉरिटी पोजीशन पर पहुंचते, बोलने के कार्य में व्यक्ति महारत हासिल करता और इस तरह का बड़ा स्क्वायर हो तो बड़े घर में रहने का सौभाग्य भी प्राप्त होता है। सेकंड चीज देखे तो एक लाइन चल रही है और दूसरी लाइन और तीसरी लाइन, तो जीवन में मल्टीपल इनकम के सोर्स हमेशा रहेंगे, सेवाभावी होंगे, प्लस धार्मिक बनेंगे और एस्ट्रोलॉजी, पामिस्ट्री इस तरह के जो मिस्ट्री साइंस है उसके प्रति इंटरेस्ट जगेगा इनका। अब अंदरूनी मंगल उतना मजबूत नहीं है जैसा होना चाहिए, तो शरीर की एनर्जी मध्यम तरह की होगी, बहुत ज़्यादा शरीर की एनर्जी नहीं होगी और बहुत ज़्यादा कम भी नहीं होगी। और उस पर थोड़ी सी लाइनें हैं, इतनी लाइनें भारतीय समाज की महिला के हाथ में एक कॉमन सी चीज़ है, क्योंकि जिस तरह से जिम्मेदारियां लेकर चलती है समाज में, वो हिसाब से ये एक कॉमन सी चीज़ है। बाहरी मंगल अच्छा है तो व्यक्ति हिम्मती होता है, जब किसी से मिलता है तो एनर्जी के साथ मिलता है, पर इतना भी उभार नहीं है। किसी से तो बहुत एनर्जी के साथ मिलेंगे, किसी से सेफ्टी लेंगे। सेम चंद्र पर्वत भी बहुत ज़्यादा उठा हुआ नहीं है, मध्यम टाइप का है, तो मध्यम टाइप के सारे लक्षण इनको प्राप्त होंगे। अब प्लस पॉइंट ये है कि बहुत अच्छा money triangle इनके हाथ में बन रहा है। जब किसी व्यक्ति के हाथ में इतना अच्छा money triangle हो तो व्यक्ति हंड्रेड परसेंट इनकम के सोर्स अच्छे क्रिएट होता है और धीरे धीरे अपने जीवन को संपन्नता की ओर लेकर जाता है और बुढ़ापे तक अच्छी खासी संपत्ति जमा कर लेते हैं। वर्तमान आयु इनकी ओनली थर्टी सिक्स ईयर्स है, तो ये बेस्ट पार्ट है। और ये पूरी रेखा यहाँ चल रही है, यहाँ से एक और रेखा, और इस तरह से अच्छी खासी बुध रेखा इनके पास है। पर सारी रेखाएं, चाहे सन लाइन हो चाहे बुध रेखा हो, कहीं ना कहीं ब्रेक होकर चलती है, तो वो वो लेवल का बेनिफिट नहीं देती। पर money triangle कंप्लीट पैक है, ये बहुत बड़ा एडवांटेज है।
शुक्र पर्वत देखे तो शुक्र पर्वत भी इतना उभार नहीं है, मध्यम टाइप का है और उस पर थोड़ी सी लाइन है, ये लग्जरी लाइफ देती है व्यक्ति को, है मोटी रेखा है तो व्यक्ति के जीवन में इनकम भी अच्छी रहती है और खर्च भी ज़्यादा रहता है। अब हृदय रेखा पर इसके बारे में तो मैंने जानकारी दे दी। अगर ये रेखा कंटिन्यू होगी तो ऐसे लोग बहुत ज़्यादा अच्छे स्वभाव के होते हैं। अगर ये इस तरह से चल रही होगी तो, तो बहुत अच्छे स्वभाव के होते हैं और सबसे मिलनसार स्वभाव होता है, मिलजुल कर रहते, एक तरह के देवदूत रहते, किसी से दुश्मनी नहीं, बहुत मीठे स्वभाव के होते, बहुत यानी सबके साथ आनंदित रहने वाले लोग होते अगर इस तरह की हृदय रेखा होती है। हाँ, थोड़ा सा प्यार का प्रदर्शन करने वाले जरूर होते हैं, पर 99% इनका अंगूठा जिस तरह का है वो हिसाब से ये 100% ये अलग से रेखा चल रही होगी, क्योंकि बहुत स्ट्रांग अंगूठा है उनका। सेकंड चीज देखे, यहाँ से अगर हृदय रेखा चालू होती है तो ये थोड़ा सा गुस्सा दिलाती है और यहाँ पर फ्लर्ट लाइन भी है, तो व्यक्ति कितना भी दुखी हो, थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। पर ये लाइन जब मंगल की ओर थोड़ी सी भी झुकती है तो व्यक्ति में गुस्सा ज़्यादा रहता है जहन में, और एक्सपेक्टेशन ज़्यादा होती है। आदर्शवादी होते हैं, बचपन से आदर्शों पर चलने की कोशिश करते, उसमें थोड़ा सा भी बदलाव आया, जैसे अगर ब्रेकफास्ट का टाइम, लंच का टाइम, डिनर का टाइम भी थोड़ा भी 19-20 हुआ तो इनको गुस्सा आता है। पर ये लाइन व्यक्ति को कमर्शियली सफलता दिलाती है, क्योंकि ये लोग बहुत आदर्शवादी होते हैं, सिस्टम से काम करने वाले होते हैं, और जब सिस्टम से काम करते तो हाथ के नीचे के लोगों से भी ज़्यादा अच्छा काम ले पाते, और ज़्यादा अच्छा काम ले पाते तो ज़्यादा सफलता भी पाते। तो ये सारे वाइसे वर्षा चीज़ें हैं। माइंड लाइन देखे तो यहाँ से शुरुआत होकर इस तरह से आगे बढ़ रही है और काफ़ी बड़ी माइंड लाइन है। जब इस तरह की माइंड लाइन हो तो व्यक्ति प्लानिंग बहुत बनाता है और ज़्यादातर प्लानिंग कागजों पे रहते, इम्प्लीमेंट नहीं होते। और इतनी अच्छी माइंड लाइन हो तो बुद्धि प्रतिभा भरपूर होती है, कोई ना कोई ज्ञान लेने की कोशिश करते ही रहता व्यक्ति। पाँच मिनट भी अपना समय का बर्बाद नहीं करेंगे, कोई ना कोई ज्ञान लेंगे। तो माइंड लाइन काफ़ी अच्छी है और माइंड लाइन के कारण ऐसे लोग जीवन में विकास भी करते। अब इनकी जो लाइनें हैं वो सारी डार्क कलर की है, तो ऐसे लोग अगर फाइनेंस सेक्टर में काम करें तो बहुत ज़्यादा अच्छा ग्रोथ ले पाते, ये भी देखा गया। थोड़ी सी डार्किश लाइनें होती है तो फाइनेंस सेक्टर में अगर ये लोग काम करें तो ज़्यादा सफलता जीवन में पाते, ऐसा भी देखा मैंने। अब इनकी जीवन रेखा पर देखें तो एक लाइन यहाँ पर 36 के आसपास इनके जीवन में काट रही है और उसके पहले लगभग 29 या 28 के आसपास भी एक लाइन कट रही है, पर ये बहुत बार शादी भी कराती है। जब ये लाइन जॉइंट होती है तो व्यक्ति के जीवन में सहनाई भी बजती है और ये अगर क्रॉस करके जाए तो ये राहु रेखा हो जाती है। तो ये 29 के आसपास इनके जीवन में या तो सहनाई बजी होगी या कोई रुकावट का सामना किया होगा। पर इसी पीरियड में देखें तो बहुत सारे ऑफशूट इनको कंटिन्यू मिल रहे, तो सफलता भी इनको जीवन में अच्छी खासी प्राप्त हुई होगी, क्योंकि बहुत सारे ऑफशूट है, बहुत स्पीड में विकास हुआ होगा इनके जीवन का। ये लगभग विकास हुआ होगा इनका 24 के आसपास से भरपूर स्पीड में गति इनके जीवन की मिली होगी इनको। और एक राहु रेखा अभी वर्तमान में इनको काट रही है और उसके पहले भी एक दो छोटी छोटी रेखाएं थी जो थोड़ा सा डिस्टर्बेंस लाई होगी हल्के हल्के, पर इतने सारे ऑफशूट में इनको पता भी नहीं चला होगा। और एक राहु रेखा, बड़ी राहु रेखा 38 के आसपास इनके जीवन में काट रही है। ये पीरियड में कोई ना कोई रुकावट और ज़्यादा इनको फेस करनी पड़ेगी। उसके बाद भी देखें 38 के बाद, थर्टी एट के बाद 39 छोटी छोटी रेखाएं मैं डिस्कस कर रहा हूँ, 41, उसके बाद 46, और यहाँ पर नियर एंड डियरर का भी डेथ होगा कोई ना कोई, और 52 और 54। ये इतनी राहु रेखा इनको जीवन में डिस्टर्ब करेगी। केवल ये एक बड़ी राहु रेखा, ये तो छोटी है, 38 वाली थोड़ी सी ध्यान रखने की ज़रूरत है, कोई ज़्यादा रिस्क लेने की आवश्यकता नहीं है। कोई फ्लैट बुक करना हो या कोई ज़मीन बुक करनी हो तो इस पीरियड में कोई करने की आवश्यकता नहीं, नहीं तो पैसा डूब जाएगा, कोई खा के जाएगा और कहीं ना कहीं जीवन में रुकावट आती हुई इनको महसूस होगी। अब राहु रेखा है महिलाओं के हाथ में जब काटती है तो इनको ज़्यादा पेन देती है। वो पेन ऐसा होता है कि इनको पता नहीं चलता कि उनके जीवन में क्या हो रहा है। ये एक नेगेटिव फीलिंग देती है, ये सर पे वार करती है। ऐसा लगता है जैसे जीवन पूरा हो गया, अब कुछ बचा नहीं है। इस तरह की फीलिंग व्यक्ति के जीवन में आती है जब राहु रेखा काटती है। और महिला इस बात को समझ नहीं पाती और इसके कारण बहुत बार घर में एक अलग ही तरह का क्लेश वाला वातावरण क्रिएट होता है। तो इस चीज़ से जिस महिला में ये वीडियो जो भी महिला देखती हो उनके हाथ में अगर राहु रेखा हो तो आप समझ लो आपके अंदर जो नेगेटिविटी आती है वो ड्यू टू राहु रेखा के कारण आती है और उसके कारण घर में हमेशा शांति बनाए रखे, क्योंकि वो सहन के बाहर की चीज़ होती है। जब राहु रेखा आपके जीवन रेखा को काटती है तो सहन शक्ति बहुत कम हो जाती है, खासकर महिलाओं में। तो उस पीरियड में आप नॉर्मल रहिए, नहीं तो घर में क्लश होने का चांसेस बढ़ जाता है। बाकी वो जीवन रेखा अच्छी खासी है और यहाँ पर फोर्क बनता है तो व्यक्ति के जीवन में यात्राएं भी भरपूर रहती है। और यहाँ पर ये फिर ये जीवन रेखा इनकी बन जाएगी, यहाँ कोई ना कोई पॉजिटिव बदलाव आएगा बहुत बुढ़ापे में। लगभग ये उम्र आएगी इनकी सत्तर साल के आसपास। अब इनकी फेट लाइन को देखें तो यहाँ से शुरुआत हो रही है। तो बहुत बार अगर ये यहाँ से शुरुआत होती होगी, पर 99% नहीं हो रही, यहाँ से जब शुरुआत होती है तो व्यक्ति खाते पीते घर में जन्म लेता है। बेसिक चीज़ों के लिए लड़ाई नहीं करनी पड़ती, इजीली प्राप्त होती है। और ये रेखा चलते चलते पूरी एंड तक इस तरह से चल रही है, पूरे एंड तक, अप टू यहाँ तक 58 तक। और उसके साथ साथ में दूसरी रेखाएं भी इनकी ऑलरेडी चलती है। तो कहीं ना कहीं मल्टीपल इनकम के सोर्स इनके जीवन में हमेशा बने रहेंगे, कई माध्यमों से पैसा आएगा। अब यहाँ पर देखें तो एक उम्र लगभग ये उम्र होगी इनकी 25-26 के आसपास कोई ना कोई रुकावट आई होगी। एक 29 के आसपास या 30 के आसपास इनके जीवन में रुकावट आई होगी या कोई इन्वेस्टमेंट हुआ होगा, क्योंकि काटती है तो रुकावट आती है, पर फोटोग्राफी कभी-कभी आधी बात बताता है, तो मैं दोनों पक्षों की बात कर रहा हूँ। 36 में कोई ना कोई रुकावट है इनके जीवन में। एक कट उम्र लगभग 41 के आसपास है, एक कट उम्र लगभग 46 के आसपास है और ये भी 46 के आसपास है। यहाँ पर 51 के आसपास है या 52 के आसपास है और ये इन्वेस्टमेंट है 54 के आसपास और इधर 52 के आसपास ये भी इन्वेस्टमेंट शो हो रही है। बहुत बार ये फेट लाइन कोई काम नहीं देती और बहुत बार काम देती है और ये कंटिन्यू चलने वाली रेखा है, कंटिन्यू। तो मल्टीपल इनकम हमेशा रहेगी। इनकम के मामले में कोई टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं, थोड़ी सी राहु रेखा है, इसके अलावा कोई प्रॉब्लम वाले हाथ नहीं है। काफ़ी अच्छा हाथ है और अच्छी सफलता जीवन में प्राप्त करेंगे। आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।